मैं मनों जादाओ, सरशती ग्रूप आफ्वालिंग के इस डिज्टल प्रेक्टाम बार आपका स्वागत है आए आप, हम आपको लेके चलते हैं, डियाले, सेकंड सेमिस्टल के प्रतमपत वर्तमार भारती समार और प्रारम में सिच्छा के अंतरगत, सिच्छा की प्रकेटि यानि कि आज हम सिच्छा के प्रकेटि के विशेय में अध्यें करेंगे कि शिच्छा की प्रकेट यानि कि सिच्छा हमारे जीव différents में प्रिवर्था ला सकता है, उसके हम प्रिवर्था ला सकता है उसके मात्रां से हम, शिच्चा के फिर्कित के बारे के अठ्हें करेंगें। सबस्क्राइण नाइज है, सिच्चा को यह मुखी पर किलिया हैं। सिच्चा में दो दूप होते हैं, एक सिच्चा, दूसरा चात्र। सिच्छा को ज्यान परदानी या जाता है अगर सिच्छक कोई कुष्चन करता है कोई प्रवन करता है तो छात्रकुत प्रविता उत्तर लेता है सिच्छक अगर पढ़ा रहा है तो छात्रकुत उसको सुन रहा है सिच्छक कुछ सुना रहा है कहानी तो ध्यान पुर्वाव छात्रकुत उसको सुन रहा है दीरे जीरे इसी के मादल से दो ब्यक्त दीरी आपस में करते हैं एक दूसरे में मिले रहते हैं, और दूसरे के प्रिवहाँ के परिवन कह लाते हैं, परहा है सिछ्षड दूसरा है चाठ, यैनिकि दो लोग दो रोग मोरते हैं एक सिच्छा, दूसरा चाथ, इन दो मुखिय भी ही सिच्छ प्रिक्रिया चलती है, सिच्छ के दौरा चाथ वें हर संभव सर्मानुल विकास किया जाता है, सिच्छा दिया जाता है, दूसरा है, सिच्छा त्री मुखी प्रिक्रिया है, सिच्छा त्री मुखी प्रिक्रिया ह इनके जनताता है जानडेवी माहदर। जानडेवी माहदर ककानह था की दो ध्रूवों की भी सिच्छरकार पहीं स्कता है। थूवों की सिच्छरकार कभी आगे नहीं पर सकता है। उसके मिन knterop э assumptions & 5 अं Moruma निटान आउस्सक है। बिना पाठकरम को, शात्र को क्या पढ़ाया जाएगा या जान देगी मौधन नहीं बानते थे। पाठकरम का मतलब यह नहीं कि वह केवल पुष्ट की ज्यान से है, ऐसा नहीं है। वह समाज में पुष्ट की ज्यान के बार समाज के द्वारा सीख अनुगव, विचारों, भावों को किस प्रकार रखना है, सुनना है, दीरे दीरे अनुगव गरहन करना है। इस सारी चीज़ें समाज के बार सीखी जा सकती है। पाट्रम का मतलब यह नहीं कि क्यवार पुष्ट की क्या है, यानि क्यवार पुष्टक से भी हम सीखेंगे उसके अलावा समाज से, संथान से, आस पड़ोस से भी हम सीख सकते हैं। तो यह पतन चार्ण देवी मौंदे का है। त्रीबुखी प्रकिजया के अंड़ा, सिच्छय का पट्रम अग्राया है। अगला है, सिच्छय अग्क जपती प्रकिरिया है। वह कुछ न कुछ सीखता रहता है किसके तरा संसान के मादम से परिवार के मादम से समाज के मादम से निरंतर धीरे धीरे वह सीखता रहता है और अपना उन्मत करते हुए विकास के मादम पे अग्रसर होता है किसना है सिच्छा विकास की प्रिक्लिया क्या है विकाश की प्रिक्रिया कैसे जब जन्म लेता है तो वह के वह हार मांस का पतला वोता है उसे कुछ पता नहीं होता है जब वो धीरी धीरी बड़ा हो होता है किस महीं किस चाबो के बाद होह यह चभूरा साहए तो मा कोरा बहान को ऐन को बार होता है उसके बादué असके बादव अलुद को लाता हृत दीर तीन नहें नित नमी ग्यान के बारे में जानता रहता है और उन्हों करता रहता है जिसके उनका विकास होता है जिसके उनका विकास होता है अगरा एटना इस है सुरी इस चुट गया है सिच्छा एक सामाधी के प्रिक्रिया है क्या है सिच्छा एक सामाधी के प्रिक्रिया है कैसे है कि जब बालत जन्म नेता है तो उसे कुछ नहीं लेकिन जब डर्ड के मेहनींãy दोसे सज्यान होने लगता है जब बच्चा वह इतु हुआ को बुर्ड सुरू कर देता वह मैं दुर्द समझ जाता है किमेरे दूद पिलाना सुरु कर देती है किसे थिसक्ति एक्टर्ड़ दूद्ड पुलदाई और वो समाध की अनुफों के बारे समाध से धीले दिलया अनुफ़ु करेंगे और समाध तो का प्रस्तूत करेंगे अपने बातों को कि प्रकाह रखेंगे इसके बारेगे जलनकारी उसको हो जाती हुग हो शिच्छा के विकास के विकास के रूप में, यानि कि बालत जब जर्म देता है, तो वाकिवाल हरमांस का पुट्रावाता है, लेकिन कुछ सक्ति उसके अंदर भी दवान होती है, नीहित होती है, छुपी रहती है, उन सक्तियों को सिच्छा के मात्यं से दीगे दीडे बार के तरफ निकाला जाता है, कि इसके मतल से एपू whackक के दो हैं सिच्छा क्यों कि वह सिच्छा क्रहण कर सकता है और सिच्छा के मात्र सोनी अंतर प्रागे की तरप बढ़ सकता है ठका है सिच्छा का अर्थ केवल बिद्धारों में प्रदर्थ ग्यान तक्सिमित नहीं है यहां पे सिच्छा विडारत लोग यहां बता रहे हैं कि सिच्छा का अर्थ केवल यह नहीं कि जो वह एक निश्चिक समय में, एक निश्चिक भूभाग में, एक निश्चिक पाटग्रम में के अंतरगर, एक निश्चिक सिच्छ के त्वारा जो हम सिच्छा कराण करते हैं वह षचीं हर था। विद्यावे दीर दाने वाली चाहिटा नहीं है। I will say that जिस्चारे टाम लिद्रगा veins नहीं है उसम्ब बियाने के बहार परिवार परोज कि अंश्पाघ साहों में जो वालक अनुखो पर श्कृता है वह Urgen क्योंकि हमारे त्रीघी प्रिक्रिया की जरुंदाका धाउनदेगी महोदान ने बताए भी है कि पाठीकरम के अंत्रगार्द के वगार पाठीकुस्त की घ्यान से मतलब नहीं है उसके बाद समाज के द्वारा अंगों किया गया ज्यान भी शिच्छा के अंदर गर्द आता है अलगा पॉइंट है शिच्छा समायोजन की प्रिक्रिया है शिच्छा समायोजन की प्रिक्रिया है यह से ब्यप्तिक अपना संक्रित विकास कर सकता है कर सकता है बिना सिच्छा की नहीं लेकित भी बात नहीं है कि सिच्छा उसको संक्रित विकास करेगा सिच्छा समयोजिन की प्रिक्रिया है कि वह समाद में अपने आपको कैसे समयोजिन करें कैसे मिलाएं समाज करूं अपने आपके कर से ढालें इस सारी फिजे सिच्छा के द्वारा ही बताया जाता है अगर वह सिच्छा के मात्यम से समाज में धल जाता है तो वह निरत्तर गुनत और विकास की अगसर रहेगा अगर वह समाज में नहीं धल पाता है तो वह समाज से दूर रहेगा और धीरे धीरे वह मांसी उपसे गर्षित हो जाएगा पीमार हो जाएगा तो उन मांसी उपसे गर्षित उत्यलिक से बचाने की नहीं सिच्छा के अवस्या के है सिच्छा के मात्यम से ही हम समाज में आसान सबसें सक सकते हैं अगला प्वाइन and I'm theंज की प्रिक्रिया करता है शिच्छा अगर शिच्छा नहों तो मैं अपने जीवन रुपी मार जाए क्या उल्गा फटक जाऊंगा और जीवन बेर्थ हो जाएगा करता है क्या बेर्थ हो जाएगा तो उसके लिए सबसे जरूरी यह एक हमें सिच्छित होना अगर हो शिच्छित रहेंगे तो हमने यह पता हो जाएगा अपने जीवन हो अच्छी से पगित करने के लिए इस मार चपर पर चलते हों अपने आपको उन्नत की तरह ले जागा अपना विकास करें और ये सारी परिक्रिया सिच्छा के बारा ही हो सकते। सिक्षा बेवहार में है इन सारी परिक्रियावन के इन सारे परिक्रों के अंततकर के बार में सिच्छा इसाद्रा ना कि ना करता है एक शिक्षा की बैवहार ही परिवहार國 लाजना ओंद सीसलें नहीं कुछ नहीं कोता है अगर मुषिच्छा नना कर रहे अगर नम हो और प्राव्तार क्वसूद के समान्वाय करेगा लेकिन जब वो सिछा ग्रहण कर लेता है तो उस प्वस्तृष्टि उपर यानि प्राडियों में सब्से एक नंबर का प्राडियों उत्तम प्राड़ी माना जाएगा ये किसके मात्यम से है या सिच्छा के मात्यम से है तो ऐसा होने पे धीरे धीरे उस ब्रैक्ति के विवार में क्या हो जाए ये परिवर्तन हो जाए तो अभी पसुगत विवार करेगा तो आज का हमारा टॉभी था सिच्छा की प्रिकिल्ट के अंतरगर सिच्छा जुल्म की प्रिकिल्या है एडम स्क्रों जेकर साथ सिच्छा जुल्म की प्रिकिल्या है ज्यां देवी के अरुसा सिच्छा जक्सी प्रिकिल्या का निरंतर जड़ी वाली प्रिकिल्या है सिच्छ करते हैं शिच्छा विकास की प्रिक्रिया क्या है शिच्छा के माध्यन से हमारा निरंतर उनत के मार्ण पर विकास होता रहता है सिच्छा बालक के जर्मदार सत्यों के विधाद में, क्या है? बालक के अंदर के जर्म समय को सत्य नीद होती है, चुपी रहती है, वो सिच्छा के माध्यम से बाहर निकाला जाता है और उसको मिनत्तर आणी की तरफ ले जाया जाता है सिच्छा का अर्फ के वाल विधालों में, प्रत ग्यान धर्antic मित नहीं है, यहाँ पर शिच्छा बिद्यलप द्यारत को कर रही हैいます क्या है? सिच्छा कातुन कई? प्रिट्रिया शींज्च्च्छ वोल दिसके मांदन से हम अपने आपको समाच में समयोचित कर सकते हैं मिल सकते हम अगर शींज्च्छा नहीं कर पाएंगे और मांसी ग्रुप से गर्सित हो जाएंगे लिख्वरमीत हो जाएंगे। शिच्छा इतनी देतन की पटिया, शिच्छा हमें भी बताती है कि हमें अपने जीवन में सफर होने के नहीं कौन सा मार चुनना चाहिए। यह प्रामार्स कहों देती है, शिच्छा देती है, शिच्छा बेवहार में परिवर्था और बेहुत जन्म लेता है, तो उसके पास शिच्छा नहीं होती है, वह सीधा साथा हार्मार्स का उतला है, तो शिच्छा के मात्यां से धीर जीर उस बच्चे को बढ़ा होने कुरूर में उनके बेवरार में परिवर्था लाता है, वह अन्प्राइड हों से स्रिफ प्राई बन जाता है। धन्य बाद दोस्तों आज का काफी के ही समाख चुआ, अगले प्राफिक के लिए हम आख से फिर मिलते हैं।